Radhe Radhe, My Math channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे Kurtosis. Kurtosis सीखने के लिए आपको पता होना चाहिए कि moments about mean and moments about arbitrary point क्या होता है। इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। playlist का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, आप सीख लीजिएगा यदि आपको नहीं आता है। ओके, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। Kurtosis हमें देता है मेजरमेंट ऑफ पीकनेस और flatness of the curve of a frequency distribution. जैसे देखिए आपके सामने अगर कर्व जो है ड्रॉन है, ओके, तो फर्स्ट कर्व में देखिए यहाँ पे जो पीक है वो ना तो ज़्यादा हाईली पीक्ड है और ना ही फ्लैट है ना, तो it is neither peak nor flat. Second में देखें तो यहाँ पे जो पीक है वो शार्प है। थर्ड में देखें तो वो कैसी है, फ्लैट है, है ना, यहाँ पे जो बल्कीनेस सी हो रही है सेंटर पे। ओके, तो तीन तरह की पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो अगर हमारे सामने कोई कर्व ड्रॉन है तो हम बता सकते हैं कि कौन शार्पली पीक्ड है, कौन फ्लैट है और कौन ऐसा नहीं है, नाइदर पीक्ड और नॉर फ्लैट है। लेकिन अगर हमारे पास किसी frequency distribution का डेटा दिया हुआ है तो हम ये देख के कैसे बताएंगे कि उसमें किस तरह का उसका, अ, नेचर है कर्व का। तो इसके लिए हम Kurtosis को मेज़र करते हैं। तो देखिए क्या है, पहले मेजरमेंट आपको मैं बताती हूँ। हम इसमें फाइंड करते हैं मेजर ऑफ Kurtosis, यानी कि बीटा और गामा कोफिशिएंट्स। मैंने आपको जब skewness बताया था तो हमने कैलकुलेट किया था beta one and gamma one. Okay, यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं हम बीटा टू और गामा टू। तो बीटा टू क्या होता है, beta two is mu four upon mu two square. अब म्यू टू म्यू फोर क्या है, mu two is second moment, uh, moment about mean and mu four is fourth moment about mean. Okay, तो बीटा टू को जब हम इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करते हैं उसके बाद आप गामा टू फाइंड करते हो। Gamma two is beta two minus A. Okay, अब हमने कैलकुलेट तो कर लिया गिवन डेटा के लिए, अब हमें ये कैसे पता चलेगा कि कर्व का नेचर क्या है? हमने ड्रॉ तो किया नहीं है, हमने तो गिवन डेटा सिर्फ इसको कैलकुलेट किया। तो उसके लिए देखिए बहुत ही ईजी, ईजी है रूल। अगर बीटा टू की वैल्यू थ्री आ जाए, है ना, तो जब इसकी वैल्यू थ्री आ जाएगी और थ्री को आप यहाँ सब्सिट्यूट करोगे तो गामा टू क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो जब बीटा टू थ्री होता है यानी कि गामा टू जब ज़ीरो होता है तो कर्व का नाम होता है मेसोकर्टिक। मेसोकर्टिक मतलब नाइदर पीक्ड नॉर फ्लैट। ओके, तो ये जो टर्म है उसको याद रखिएगा, मेसोकर्टिक मतलब नाइदर पीक्ड नॉर फ्लैट। फिर अगर बीटा टू की वैल्यू आई आपकी ग्रेटर देन थ्री, है ना, थ्री से बड़ी है, तो जब ये वैल्यू थ्री से बड़ी है तो ऑब्वियसली गामा टू की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव हो जाएगी। तो जब गामा टू पॉजिटिव है या ये कहें बीटा टू ग्रेटर देन थ्री है तो जो कर्व है वो कैसा होता है, शार्पली पीक्ड होता है और उसका नाम क्या कहलाता है, लेप्टोकर्टिक। ठीक है, तो नाम याद रखिएगा लेप्टोकर्टिक जब ये शार्पली पीक्ड होता है उस केस में। फिर थर्ड केस क्या होगा, इसकी वैल्यू बीटा टी की, बीटा टू की अगर लेस देन थ्री है तो when beta two is less than three, तो जब ये क्वांटिटी यहाँ लेस देन थ्री हो गई तो सब्ट्रैक्ट करके थ्री को क्या मिलेगा, जो नंबर आएगा that will be less than zero. तो जब gamma two less than zero होता है यानी कि बीटा टू लेस देन थ्री होता है तो कर्व क्या कहलाता है, प्लेटिकर्टिक, और इस केस में क्या होता है, कर्व जो होता है वो फ्लैट होता है।
ठीक है, इस तरह से बल्कीनेस होती है उसमें। तो इस तरह का हम नेचर होता है, बस यही हमें पता होना चाहिए कि किस टाइप का हमारी Kurtosis है। अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है the first four moments about mean of a frequency distribution are zero, sixty, minus fifty and eight zero two zero respectively. तो आपको म्यू वन और से लेकर म्यू फोर तक सबकी वैल्यू दे रखी है। क्या पूछा है, डिस्कस द Kurtosis. तो Kurtosis की बात हो रही है, तो Kurtosis के लिए सिर्फ हमें कौन से moment की जरूरत है, म्यू टू की और म्यू फोर की, है ना। तो हमने सारी वैल्यूज तो लिख ली, अपना फॉर्मूला अप्लाई किया बी टू का, बीटा टू का, और, अ, दोनों मी-, अ, मोमेंट्स की वैल्यू को यूज़ करके बीटा टू की वैल्यू को कैलकुलेट किया। हमने देखा कि ये कैसी वैल्यू है, लेस देन थ्री है, तो कौन सा केस हो गया, ये वाला, यानी कि प्लेटिकर्टिक वाला, ठीक है। तो इस तरीके से हम, अ, Kurtosis को कैलकुलेट कर लेते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The standard deviation of a symmetric distribution is five, तो sigma is five, what must be the value of the fourth moment about the mean, यानी कि म्यू फोर की बात कर रहे हैं हम, in order that the distribution be leptokurtic, mesokurtic और प्लेटिकर्टिक। तो देखिए आपको सिग्मा दिया है फाइव, ओके। अच्छा, अब सिग्मा के बाद म्यू टू जो है उसका क्या रिलेशन है सिग्मा से, म्यू टू होता है सिग्मा का स्क्वायर यानी कि वेरिएंस, तो वेरिएंस आ गया ट्वेंटी फाइव। हमसे बात हो रही है Kurtosis की, तो Kurtosis का फॉर्मूला क्या है हमारे पास, बीटा टू हम लिखते हैं, beta two is mu four upon mu two square. अब हमारे पास म्यू टू की वैल्यू तो पता है, हमने सब्सटीट्यूट करी तो कितना आ गया, mu four upon six two five, okay. अब कह रहे हैं हम कि distribution लेप्टोकर्टिक हो, तो लेप्टोकर्टिक के लिए क्या कंडीशन है, beta two must be greater than three. अब बीटा टू की वैल्यू तो ये निकल के आई हमारी, तो हमने इसको पुट कर दिया, this must be greater than three, okay. तो this must be greater than three, इसका क्या मतलब है, हम इसको उधर मल्टीप्लाई कर दें तो mu four must be greater than one eight seven five, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा, ठीक है। तो इसने क्या पूछा था हमसे, what must be the value of the fourth moment, तो म्यू फोर की वैल्यू ऐसी क्या हो ताकि लेप्टोकर्टिक हो, तो म्यू फोर की वैल्यू कैसी होनी चाहिए, वन एट सेवन फाइव से बड़ी होनी चाहिए, तो कर्व कैसा होगा, लेप्टोकर्टिक, ओके। फिर प्लेटिकर्टिक के लिए क्या होना चाहिए, बीटा टू जो है वो लेस देन थ्री होना चाहिए, तो लेस देन थ्री का मतलब बीटा टू की वैल्यू हमने ये पुट कर दी, तो म्यू फोर क्या होगी, less than one eight seven five, तो जब म्यू फोर की वैल्यू से लेस देन होगी तो ये प्लेटिकर्टिक होगा। मेसोकर्टिक के लिए बीटा टू थ्री होना चाहिए, तो बीटा टू की वैल्यू हमने रखी इक्वल टू थ्री किया तो क्या आ गया वन एट सेवन फाइव, तो mu four equal to one eight seven five पे जो कर्व है हमें कैसा मिलेगा, मेसोकर्टिक मिलेगा, ठीक है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको करके देख लीजिएगा। Now the next question is the first four moments about the value 28.5 of a distribution are ये this this this, मतलब आपको, अ, ए की वैल्यू दे रखी है और म्यू वन डैश से लेकर म्यू फोर डैश तक के, अ, मोमेंट्स दे रखे हैं ना। ये moments about arbitrary point की बात हो रही है, तो जो statistics playlist में 27 नंबर वीडियो है उसमें मैंने इसके बारे में डिस्कस किया था, आप देख लीजिएगा अगर आपको नहीं आता। Then क्या कह रहे हैं, calculate the moments about the mean, यानी म्यू वन से लेकर म्यू फोर तक सबको कैलकुलेट करना है। फिर एवेलुएट करना है बीटा वन बीटा टू को। बीटा वन क्या था, coefficient हम निकालते थे किसमें, skewness के लिए, है ना, और बीटा टू Kurtosis की बात हो रही है। Comment upon the skewness and kurtosis, उसके बारे में बताना है कि किस टाइप की skewness है और किस टाइप की Kurtosis है।
बहुत आसान है। ए दिया है, ये वाले सारे moments दे रखे थे, तो म्यू वन से लेके म्यू फोर तक सबको पूछा था, हमने इनके फॉर्मूले अप्लाई किए जो मैंने आपको रिलेशन वाली वीडियो में बताए थे। तो हमने इन वैल्यूज़ को पुट किया डैश वाली जितने भी moments हैं, और इसके बाद इन चारों की वैल्यू कैलकुलेट कर ली, ठीक है। अब बीटा वन, बीटा वन बहुत ईजी है। बीटा वन का फॉर्मूला होता है mu three square upon mu two का क्यूब। तो हमने वैल्यू पुट कर दी म्यू टू म्यू थ्री की, ये वैल्यू आ गई, ठीक है। अब इसके बाद हम कैसे बताएंगे कि कौन सी skewness है, उसके लिए हमने क्या सीखा था कि हम गामा वन कैलकुलेट करेंगे। तो गामा वन क्या होता है, अंडर रूट बीटा वन। और मैंने आपको ये भी बताया था यहाँ प्लस माइनस साइन होता है, तो उसका जो साइन होता है वो हम म्यू थ्री के अकॉर्डिंग लेते हैं। तो अब आप एक चीज़ देखो, आपने जो है कैलकुलेट किया था म्यू थ्री, तो म्यू थ्री की वैल्यू कैसी आई थी, पॉजिटिव। तो जब इसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है तो यहाँ पे गामा वन का साइन है वो भी कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। अच्छा, अब ये गामा वन हमने कैलकुलेट किया, ये भी पॉजिटिव वैल्यू आई, तो पॉजिटिव वैल्यू जब आती है गामा वन की तो skewness कैसी होती है, पॉजिटिव होती है, ठीक है। नेगेटिव आती है तो नेगेटिव skewness होती है। फिर बीटा टू कर कैलकुलेट किया, mu four upon mu two का स्क्वायर, तो जब हम दोनों की वैल्यू पुट करी तो आपको वैल्यू ये मिलेगी, आप करके देख लेना, ठीक है। This value is greater than three, तो अभी हमने क्या सीखा कि अगर वैल्यू ग्रेटर देन थ्री होती है तो डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है, लेप्टोकार्टिक, है ना, मतलब उसकी पीक जो होती है वो शार्प होती है, हाई होती है ऊपर तक, शार्पली पीक्ड होता है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा। एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं। इसमें आपको frequency distribution इस तरीके से डेटा दिया हुआ है, एक्स और एफ इन्हीं की फ्रीक्वेंसी दे रखी है और एक्स की वैल्यूज दे रखी है, और आपसे क्या पूछा गया है कि मेजर करो skewness and Kurtosis. तो सिंपल skewness Kurtosis के लिए क्या चाहिए हमें, moment चाहिए, moment about mean. पिछले क्वेश्चन में आपको moments about arbitrary point दे करके फिर आपसे कैलकुलेट करवाए गए थे moments about mean. इसमें आपको moments about mean इस डेटा की हेल्प से कैलकुलेट करने हैं। तो ऐसे हमने पहले बहुत से क्वेश्चंस किए हुए हैं, इस बार थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देती हूँ मैं। क्या किया हमने, एक्स और एफ दे रखा था तो एक्स और एफ दोनों का कॉलम बना लिया। फिर अबाउट मीन की बात हो रही है तो हमें मीन कैलकुलेट करना है, तो हमने मीन का फॉर्मूला लिखा क्या है, summation F X upon summation F. तो हमने क्या किया, एफ एक्स का टोटल और एफ का टोटल फाइंड किया। तो पहले एफ एक्स का कॉलम बनाना पड़ेगा, एक्स का एफ में मल्टीप्लाई करके, ठीक है। जब मल्टीप्लाई करोगे इन एंट्रीज का तो एफ एक्स आ गया, इसका टोटल किया, एफ का टोटल किया तो वैल्यूज क्या आ गई फाइव, तो एक्स बार की वैल्यू तो फाइव हो गई। फिर इसने कहा था सारे आ, वो करो skewness और Kurtosis को बताओ on the basis of moments, है ना। तो skewness Kurtosis के लिए हमें moment about mean तो कैलकुलेट करने पड़ेंगे, तो इसीलिए हमने moments about mean के फॉर्मूले लिखे। तो फॉर्मूले में क्या था, sigma F X minus X bar का स्क्वायर जब म्यू टू कैलकुलेट करते हैं, और नीचे सिग्मा एफ, म्यू वन हमेशा जीरो होता है तो उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो mu two mu three mu four इनके फॉर्मूले पुट किए, इनको ये जो इसमें टर्म्स लिखी है इसको कैलकुलेट किया है ना। अब इसमें क्या लिखा, F X minus X bar का स्क्वायर, तो एफ, अब एक्स माइनस एक्स बार का स्क्वायर तो उसमें है, लेकिन एक्स माइनस एक्स बार भी तो चाहिए हमें। तो एक्स माइनस एक्स बार कैसे किया हमने, एक्स की हर वैल्यू में से इस एक्स बार को माइनस कर दिया तो एक्स माइनस एक्स बार आ गया, फ्रीक्वेंसी का मल्टीप्लाई किया तो ये टर्म आ गई, हालांकि इसकी जरूरत नहीं थी बट लिख गया है ये।
अब ये चाहिए हमें F x minus x bar का स्क्वायर, तो एक्स माइनस एक्स बार के स्क्वायर में एफ का मल्टीप्लाई किया तो ये कॉलम बन जाएगा, इसका क्यूब करके एफ का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा, इस तरीके से ये वाला कॉलम भी आ जाएगा। सारे कॉलम्स की वैल्यू फाइंड करके इनका टोटल कर लिया और ये जो moments के फॉर्मूले हैं हमने इसमें पुट कर दिया, ठीक है। तो पुट कर दिया तो वैल्यूज़ आ गई। इसके बाद हमें बीटा वन बीटा टू भी फाइंड करना था, तो बीटा वन बीटा टू का फॉर्मूला लगाया और moments की हमने वैल्यूज़ को पुट किया तो हमने देखा गामा वन क्या आ गया जीरो, इसका मतलब distribution कैसा है, सिमेट्रिक है, there is no skewness, okay. और बीटा टू की वैल्यू लेस देन थ्री आ गई तो distribution कैसा हो गया, प्लेटिकार्टिक आ गया। ग्रेटर देन थ्री में लेप्टोकार्टिक था और लेस देन थ्री में प्लेटिकार्टिक होता है, ठीक है। और हम यहाँ से भी बता सकते हैं कि गामा टू अगर बीटा टू ये जो लेस देन थ्री है तो ऑब्वियसली ये कैसा आएगा, नेगेटिव हो जाएगा, तो distribution is platykurtic. तो इस तरीके से हमने कैलकुलेट किया। और एक और चीज़, जैसे इसमें इसने कहा ना on the basis of moments, क्योंकि skewness Kurtosis के कुछ और भी फॉर्मूले होते हैं, लेकिन हम ये हम in on the basis of moments सीखा है ना, तो इसीलिए हमने यही क्वेश्चन लिया और इसने वही पूछा है, तो moments को यूज़ करके हमें बताना था, तो इसलिए हमने इस मेथड को किया। चलिए अब ये आपके सामने कुछ क्वेश्चंस हैं, आ, इन क्वेश्चंस को आप खुद solve कर लीजिएगा। देखिए तीन क्वेश्चंस मैंने दे रखे हैं, आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये पूरा मैं एक बार दिखा देती हूँ, ठीक है। इनको solve करिएगा, आंसर मैच कर जाए तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि हाँ आपका आंसर अच्छे से आ गया है, ओके। और वीडियो अच्छा लगा हो तो like share and Subscribe जरूर करें। Wish you all the best, take care, Radhe Radhe.